हाय गाइस, आज मैं सीक्रेट रेसिपी लेकर आई हूँ दिल्ली के फेमस कुलचे छोले की। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने आधा किलो सफ़ेद मटर को चार से पाँच घंटे के लिए भिगो लिया था। दो ग्लास पानी, एक चम्मच नमक और एक तेज़ पत्ता डालकर मैंने इसे छः से सात सीटी हाई फ्लेम पे रखकर उबाल लिया है। देखिए एकदम परफेक्ट बॉयल हो गया है मटर और ज़्यादा पानी भी नहीं है। जो थोड़ा सा बचा है उसमें हम इसको जब मैश करेंगे तो ये एब्जॉर्ब कर लेगा। तेज़ पत्ता को हम अलग कर लेंगे और इसे बाउल में कन्वर्ट कर लेंगे। मैश होने के बाद सारा पानी एब्जॉर्ब हो गया है। अगर आपको चने ग्रेवी फॉर्म में चाहिए तो उन्हें मैश ना करें और अगर आपको कच्ची अदरक नहीं पसंद है तो आप जिंजर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच पुदीने की चटनी में तीन चम्मच इमली का पानी यूज़ किया है। आप चाहे तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ ये येलो मिर्च है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाती है। ये मिर्च के बिना ये रेसिपी अधूरी है तो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। ये इजीली आपको जनरल स्टोर पे मिल जाती है। अगर नहीं मिले तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। चनों को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करें 10 से 15 सेकंड के लिए और आधा नींबू डाल दें। नींबू आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी जो कि आपके बहुत काम आएगी। कुलचों को मैंने घी में सेका है, आप चाहे तो बटर में सेक सकते हैं। धनिया पत्ती डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो ये पार्ट को स्किप कर सकते हैं, बट स्ट्रीट स्टाइल कुलचे खाने का मजा इसी में है। मैंने इस थाली को कंप्लीट किया है सैलेड और पुदीना चटनी के साथ। अगर आपको इस सैलेड की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। पुदीना चटनी के बजाय आप रायते का भी यूज कर सकते हैं। सर्दी का मौसम है तो मैंने रायते को स्किप किया है। मैं जिस ट्रिक की बात कर रही थी वो ये थी कि जब आप चनों को भिगोते हैं उसके पानी को आप फेंक कर साफ पानी से धोकर ही इस्तेमाल करें। ऐसा करने से आपके जो चने हैं वो ख़राब नहीं होंगे। चाहे आप इसको रेफ्रिजरेटर में दो से तीन दिन के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। ना कमाल की ट्रिक। और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ को देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.